तो फ्रेंस अभी जो आप अबास सुने हैं एडिट होने से पहले मॉबाइल के अंदर विदाउट एडिटिट तो फ्रेंस एक बेकार वीडियो और अच्छी ओडियो के साथ हमारी वीडियो कुछ इस टाइप की लगती है तो फ्रेंस आपकी इसी परिशानी का सोलूशन लेक नहीं मिलने वाला है और इसी के साथ साथ इस VOYA B bertfake में से चल सकता है फुल डेटेल में जानकाहिर दूँगा वीडिव पहुत ज्यादा कमाल के होने वाली एंटरेस्टीम हो सटाने वाली है नोलिजुओ ने वाली तो फिर बिना देरी कि इस वीड e van लाइक करते हुए, चैनल को सब्सक्राब करता हुए, आगे बढ़ते हैं, जानते हैं, फुल डेटेल में, और नीचे जो वह सब्सक्राइब का बटन है न, उसको हिट करो। तो सुरू करते हैं फिर इसकी अनबॉकसिंग, सबसे पर इसको खुल लेते हैं, तो सबसे उपर हमें यह जाता है पॉप फिल्टा जिसका काम है हमारी पॉपिंग बोई इसको रोकना नमबर दो पर हमें वाइन मप मिल जाता है इसका काम भी हवा को रोकना है इसको हटाकर एक साइड में रख लेते हैं और इस साइड में आप देख सकते हैं कि हमारा है माइक इसको भी साइड में रख लेते हैं इसकी बाद बाद में करेंगे और फिर वहीं पर हमें साइड में रखा है यह बूम आर्म इसको कोनी भी कह सकते हैं आप कोनी जासे लगता है देखने में तो वहीं पर नेक्स्ट प्रोड़क्ट की बात करते हैं इसमें हमें मिला है यह सोक म जैली खानी नहीं है सिर्फ अपने प्रोड़क्ट के साथ रखनी है तो यह हमें यूजर मैनुवल देखने के लिए मिल जाता है इसमें सारा कुछ गाइड कर रखा है आप चाहे तो इसको भी पढ़ सकते हैं और यह यहां पर कुछ पेपर वक्स मिल जाते हैं यह तो वीडिय की तरफ से आने वाले इस मोडल की तो इसका जो ऊपर यह जाली नोमा डेजाइन है यह बहुत ही बिल्ड क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी दी गई है ऐसा नहीं है कि बहुत सोफ्ट सा है या बहुत हलका है और नीचे आप देख सकते हैं जो एक्सलार का केबल हमें इसके साइड में रहेगा तो इसको भी साइड में रख लेते हैं और उसके बाद इस टेवल माउंट के बात कर लेते हैं यह टेवल माउंट है आप अपने टेवल में कुछ इस तरीके से लगा सकते हैं और यह साइड से नहीं लेगा यह साइड जो है यह आपके टेवल के नीचे रहेगी और इसको आप यहाँ पर इसको tight कर लिए यहाँ पर इसको टाइट कर लिए यहाँ पर इसको लगाने के लिए हम कुछ ऐसे कर सकते हैं और ऐसे लगाने के बाद फिर वम इससे ऐसे करके टाइट कर लेंगे, तो यह SOKE mount लगकर रेडियो हो चुका है, अब हम इसमें लगाएंगे माइक, तो मैं इसको साइड में कर लएता हूँ, इस Alicia क्या करना है कि आपको इसको अच्छे से टाइट कर लेना है ठीक है? तो आपने इसको अच्छे से टाइट कर लिया उसके बाद आपको करना यह जो क्लिप मैंने आपको बताए थे इसको प्रेस करना है और बहुत अच्छे से प्रेस करके इसको जो इसका माउनों का लोगो है इस चीज को अपनी तरफ रखते हुए इसको इसके अंदर डाल देना है और बस यह सैट हो चुक हमारे माइक में आने से तो इसको कैसे लगाना है तो फैंस इस का वाले में भी लगा सकते हैं जहां पर भी आपको जbak बेटर लगे आप बहाँ पर इसको टाइट कर सकते हैं और फिर इसको मोड करके चाहे तो ऊपर की साइट से आप लगा सकते हैं चाहे तो नीचे की साइट से आप लगा सकते हैं तो फैंस अब बात कर लेते हैं अपने एक्सलर केविल की यह एक्सलर केविल है एक्सलर टू होते हैं यहांपर वो आपके मोईल में लग सकता है तो उसके लिए हमें मिला है इसके साथ यह बाई की जैसा दीखने वाला बाईесс lounge Avengers तो इसमें क्या होगा कि जो यह फिंक बाला दिखने वाला है इस माइक लगएगा तो basically इसको आपको इसमें लगा देना है और यह headphone के लिए दिया हुआ है और इसको हम अपने मोईल में लगा सकते हैं कुछ इस टाइप से अब यह साइड जो है हमारी मोईल में लग गई है और यह साइड हमारी इस वाले माइक में चलिदेगी तो हमारा मोईल में record होना शुरू हो जाएगा तो आगे लगा कर दिखाऊंगो आपको कि कैसे आप अपने मोईल में चलाएंगे और कैसे आप अपने PC में चलाएंगे तो इसको इसमें connect कर लेते हैं अब इसको लगाने के लिए में जो आपको हटा कर दिखाना पड़ेगा और फिर में दौआ अब लगा हुआ तो यह जो इस प्रिटा के विल आप यहां पर देख सकते हैं यह तीन पॉइंट इसमें दिया और तीन पॉइंट इसमें दिये हैं इसके अंदर इसको लगा देना जैसे आप इसको दवाएंगे आपको बेसिकली प्रेस करना है बस और जैसे आपको कट की अब आज आएगी तो आपका जो माइक है वो लगकर रेडिय हो चुका है तो फैंसी केविल बहुत लंबी है बहुत ही सोफ्ट और बहुत ही ब्रांडेट केविल है बहुत ही अच्छा केविल है बहुत जब दूसे तूटने वाला तो बिल्कुल नहीं है इसको का आउटपुट कैसा हमें मिलने वाला है पीसी के अंदर और कैसा एडिट होने के बाद मिलेगा उसके बात करेंगे हैं बोया भाई एम बन के साथ इसका कंपेरिजन तो वीडियो में बने लिएगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा इसको स्टार्ट करते हैं तो अभी जो आप अवाज सुने हैं वो माउनों के माईक से सुनने हैं पीसी के अंदर कैसी आवाज आती है एडिट होने से पहले और अभी जो आप अवाज सुनने हो वो सुनने हो पीसी के अंदर माउनों के अवाज की कैसी आती है एडिट होने के बाद तो अभी जो आप मेरी आवाज सब्सक्राइब और अभी जो आप मेरी आवाज टोने हो के बाद मतलब एडिटिट ओडियो आप मेरी आवाज सब्सक्राइब और अभी जो आप मेरी आवाज सुने हो वह एडिट होने के बाद बाली आवाज तो फ्रेंट्स कैसा लगाई के साथ अगर इस वीडियो से आपने कुछ भी सीखा हो कुछ नया जाना ओचे लिए और अगर अंड्रेलक सैटप के बारे में जानकार लेनी है तो ये वीडियो है आपके लिए फिलाल इस वीडियो में इतना ही मैं मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए जाहिन बंदे मात्रम